फ्रेंट्स, नगेट्स में आज बात करते हैं एक पॉपुलर कोट की जो बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल है, ये कहता है कि if you fail to plan, you plan to fail, यानि कि अगर आप life में कोई planning नहीं करते हैं, चाहे वो आपके health से related है, या relationship के, या career से related, कोई planning नहीं करते हैं, तो actually में आप जो plan कर रहे हैं, वो बस failure है, या फिर आपको life में कुछ ऐसी चीज़ें phase करना पड़ सकता है, जिसको कि आप phase करना नहीं चाहते थे, या वो बहुत painful phase हो सकता है, तो बहतर यहीं होगा कि life का जो सबसे important aspects है, आपकी health, आपकी mental और physical health और आपका relationship, और साथी साथ आपका career, इन चीज़ों को लेकर, आप कुछ न कुछ planning जरूर करिए, अगर आपको लगता है कि long term planning बहुत ज़्यादा boring है, या उसे करने में आप आपको बहुत ज़्यादा efforts लगाना पड़ा है, तो आप short term ही plan करिए, और जब आप उस stage पे पहुँच जाए, तो आप आगे का plan कर सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा दूर का मत plan करिए, लेकिन at least एक मन्त का या दो मन्त का planning तो साथ लेके चलिए, और जब वो complete हो जाता है time तो आप next phase का planning कर सकते हैं, इससे जरूरी आपकी life में बहुत drastic change होगा और बहुत ज़्यादा life में improvement होगा, आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, मेरे चैनल को like, subscribe और share करना मत भूलिएगा, thank you